Warm welcome friends, आज हम डिस्कस करेंगे Supreme Court का एक इंपॉर्टेंट डिसीजन। तो स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। RAJARAM VS MARUTHACHALAM के केस के अंदर Supreme Court ने कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताई है। Section 139 जो Negotiable Instrument Act का है, जिसके अंदर ये presumption किया जाता है कि अगर कोई भी व्यक्ति Cheque देता है तो उसकी डेट या liability को discharge करने के लिए देता है, पर ये जो presumption है इसका खंडन किया जा सकता है। उसके लिए जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो accused की रही। प्रेजेंट केस के अंदर भी जो accused के वकील है उन्होंने complainant के Income Tax Return मंगवाए, जिसके अंदर कोई भी ऐसी अमाउंट लोन दी हुई नहीं दिखाई गई थी। इसके अलावा Income Tax Officer को भी एग्जामिन करवाया गया, तो ये फैक्ट चेक करवाया गया कि कोई ऐसी अमाउंट लोन दिखाई गई है Income Tax Return में या नहीं। इन सब बेसिस के ऊपर Supreme Court ने ये डिसीजन दिया कि जो इनकम डिक्लेयर की गई है वो सफिशिएंट नहीं है लोन अमाउंट देने के लिए, और इस बेसिस पे केस खारिज कर दिया गया। तो फ्रेंड ध्यान में रखिए, अगर आपने किसी को कैश के अंदर लोन दिया है और Cheque रखा है तो वो आपके लिए कोई सिक्योरिटी प्रूव नहीं होगा। कोर्ट में जाने पे आपका केस खारिज कर दिया जाएगा। तो ध्यान में रखिए फ्रेंड्स, अगर किसी को भी लोन दिया है तो Income Tax Return में बताना मत भूलिए। Thank you friends.